मुझे प्रशनता है कि आज हमारा देश खुले में सौच से मुक्त होने के लक्ष के बहुत करीब है लगवग 10 करोड सौचालाय बनाए गए है 55 करोड से अधिक आवादी खुले में सौच करने की आदत से मुक्त हो गई है इस प्रकार करोडों लोगों के जीवन में एक अच्छा परिवर्तन आया है स्वक्षता अव्यानद्वारा हमारे समाज में एक नई चेतना का संचार हुगा है कई ऐसे उदाहण सामने आये हैं जब हमारी बेटियों ने अपनी होने वाली सस्वराल में सोचाले ना होने के कारण साधी से इंकार कर दिया घर घर में सोचाले बनने तथा इसकूलों और सारजने के स्थलों पर महिलाओं के लिए सोचाले की सुविधा होने से हमारी बहु बेटियों की गरिमा की रक्षा हुई है कुछ शेत्रों में इन सवचालेओं को इज़त घर का भी नाम दिया गया है इसे से महिलाओं की दिन चरिया और स्वास्त पर भी अच्छा प्रभाव पड़ा है इस प्रकार स्वक्षता अवियान महिलाओं के ससक्ती करण में सहायक सिद्धुआ